हम दोस्तों जा रहे हैं देखिए बढ़हर का सबजी बनाने तो देखिए कैसे हम बनाते हैं ऐसा सबजी आप लोग खाए नहीं होंगे बढ़हर का फल खाए होंगे मगर यह सबजी नहीं खाए होंगे तो देखिए हम अपने किचन में कैसे बनाते हैं इसको तो देखिए इस माटर चित्पत्ता है यह सब इसी से हम बनाएंगे तो चलिए हमारे किचन में हम बनाते हैं युआ अगि अरस जेराम गुल मीरिच का अध्रक का पेस्ठ हो गया है इसी में मिलानेखे थोड़ा सा धनिया पॉड़र अब थोड़ा सा हल्दी है इसलिए थोड़ा सा हल्दी मिलाएंगे अब चलते हैं आप कडाही में पानी डालके हम बैठाएंगे के या इसको ऐसे काट के हम दोफारी का कि पानी में डालेंगे तोड़ा सा खाली भाप लगाएंगे इसका खटाई खत्म हो जागा बढहर का फुल में थोड़ा खटापन रहता है कड़ाई रखेंगे इस पर ऐसे में थोड़ा पानी डालेंगे बढ़हर का स्पूल को थोड़ा उबालेंगे पानी गरम हो गया इसमें हम डालेंगे इसे इसको डाल के थोड़ा सा भाप लगाएंगे देखिए ये हो गया भाप लग गया इसमें एक खोला गया इसको अब निकालेंगे इसको ठंडा पानी से धोएंगे इस निचोड़ के इसका पानी पूरा निकालेंगे कराई फिर से मैंने बैठा दिया फिर इसमें हम तेल डालेंगे तेल गरम हो गया इसमें डालेंगे दाल चीनी पिंचे पक्ता बड़ी छोटी लाची लालो गया है प्याज डालेंगे क्या हमाने पिष्ट बत बड़ी ते डिया अलेंगे पिले अलू खूरा गया है अलो है आक में पिलेगे कर दोंट को बढ़ देंगी को बढ़ दो कर दो को बढ़ा देंगी अगे डिसमें सब मासाला जो मेलाति रखे ते बौदा लेंगे पॉर्ड़ पॉर्ड़ डालेंगे और ये टेमाटर जीट अबस्वाद नहले हो पॉर्ड़ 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 ध्यार्ब खॉर्ड़ ऐस राद नहीं है क्लार बदल रहा है मसाला और सब भुजा गया है थोड़ा सा और भुजेगे दो चार मिनित फिर इसके बाद पाने थोड़ा सा डाल के तब देंगे देखिए हो गया एक दम फस्कलास का बनके तयार हो गया बढ़हर का सबजी अब इसके थोड़ा साम धनिया चिरिक देंगे देखिए ये बढ़हर का फूल का सबजी बनके तयार हो गया देखिए ये कैसा है मूलाइम एक दम एक दम मूलाइम है और ये सत्तू का पूरी है इसके साथ बहुत मस्त लगता है अब अपने घर में बनाईए खाईए और थोड़ा सा इस पे धनिया चिरिक देंगे और सुन्दर लगेगा स्वाद भी बढ़ जाएगा और हमारे वीडियो को लाइक सिस्क्राइब जरूर से करिए ज्यादा से ज्यादा से शेयर करिएगा धन्यवाद झालुच कितर वीड और भालुच को लिए हमाम इजक से ज्यादा।